होली के वक्त घर में गुजिया ना बने ऐसा तो हो नहीं सकता पर अगर आपको ऐसा लगता है कि गुजिया बनाना बहुत बड़ा टास्क है या फिर गुजिया बनाने में आपको बहुत सारी दिक्कते आती हों तो वो आपकी सारी कॉम्प्लिकेशन्स हमारी आज की वीडियो सॉल्व कर देगी क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं गुजिया वो भी बिल्कुल मार्किट स्टाइल में इसे देखने के बाद गुजिया खस्ता भी बनेगी और घी में डालने पर खुलेगी भी नहीं तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हम गुजिया का आटा गून लेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर सवा कप मैदा लिया है इसके हम बीचों बीच पहले गैप दे लेंगे इसके बीच में हम ओल डालेंगे मैंने यहाँ पर देशीगी मेल्ट करके लिया है इसमें मैं तीन बड़े चम्मे देशी घी सबसे पहले डाल दूंगी अब हम इसे हाथों से मिक्स कर लेंगे अगर आपको ये परेशानी होती हो कि गुजिया में घी कितना डलेगा तो इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद आप हाथ से जोड़ कर देख ले अगर आपका आठा इस तरह से एकठा होना शुरू हो जाए तो आपका घी गुजिया में बराबर है पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर आठा भी एकठा नहीं हो रहा तो इसमें मैं दो बड़े चम्मे देशी घी और डालूंगी अगर आपको नरम और बड़िया सी गुजिया चाहिए तो उसके लिए घी की क्वांटिटी मैदे में अच्छी सी डालनी बड़ेगी अब आप देख सकते हैं कि हमारा मैदा अच्छे से जोड़ने लग पड़ा है यानि कि इसमें हम बराबर घी डाल चुके हैं अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंद लेंगे हमें इसका डो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनाना और नहीं ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है इस पानी मैंसे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंद लूँगी पानी को हमें एकदम से नहीं डालना नहीं तो आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा बढ़िया आटा गुनने के लिए हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे तो इसे अच्छा सा प्रेशर देते हुए हम इसका एक सॉफ्ट डो तयार कर लेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारा डो कितना सॉफ्ट और बढ़िया तयार हो चुका है अब हम इसे सेट होने के लिए गीले कपड़े से कवर करके 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे तब तक हम इसके फिलिंग की तयारी कर लेते हैं हमने यहाँ पर एक कप पानी लिया था और इसमें से एक चुथाई पानी लग चुका है गुजिया के फिलिंग मिनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में एक बड़ा चमच देसी घी डाल लेंगे घी में हम अपने ड्राइफ रूट्स रोस्ट कर लेंगे मैंने यहाँ पर दो बड़े चमच बादान लिये हैं और साथ ही मैंने यहाँ पर दो बड़े चमच काजू लिये हैं इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर एक चमच पिस्ता लिया है इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए सौटे कर लेंगे मैंने यहाँ पर साबूट ड्राइफ रूट्स लिए हैं इन्हें हम रोस्ट करने के बाद फाइनली चॉप कर लेंगे जैसे की ड्राइफ रूट्स रोस्ट हो चुके हैं अब हम इनको एक बावल में निकाल लेंगे और इनके ठंडा होने पर इनको बारीक काट लेंगे ड्राइफ रूट्स के रोस्ट होने पर इसी पैन में हम एक चुथाई कप सूजी रोस्ट कर लेंगे सूजी को भी हम मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे इसे हमें हलका गोल्डन ब्राउन कलर आने तर रोस्ट करना है इसे हम मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूल लेंगे जैसे कि हमारी सूजी थोड़ी से ब्राउन होने लग पड़ी है इसमें मैं एक चुथाई कप डेसिकेटिट कोकोनट डालूंगी ये नारियल का बुरादा आपको मार्केट में असानी से मिल जाएगा ना मिले तो आप इसकी जगा फ्रेश कोकोनट को भी कदुकस करके ले सकती हैं इसे भी हम इसमें डाल कर अच्छे से बुन लेंगे जैसे कि डेसिकेटिट कोकोनट को बुनने में बहुत जादा टाइम नहीं लगता इसे हम सूजी के साथ ही बुन लेंगे जैसे कि सूजी और कोकोनट दोनों ही हलके ब्राउन कलर में आ चुके हैं यानि कि अच्छे से भुन चुके हैं अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे अगर हम इनको इसी बाउल में छोड़ देंगे तो यह बहुत जादा डाक कलर में आ जाएंगे तो इसलिए हम इने गरम पैन से निकालते हुए एक प्लेट में निकाल लेंगे हमने फिर से वही पैन ले लिया है, इसमें हम आदा कब खोया डाल देंगे खोय को मैंने हलकेसे हाथों से मसल कर लिया है, इसे भी हम चलाते होए बहुत लेंगे खोय को हम मीडियम फ्रेम पर चमत होब अच्छे से बहुत लेंगे खोई को लगाता चलाते वे भुनेंगे नहीं तो खोया नीचे लगने की वज़ा से सारी गुजिया का टेस्ट खराब हो जाएगा फ्लेवर के लिए इसमें आदा चोटा चमच एलाइची पाउडर डालेंगे और इसमें हम एक चुथाई कप चीनी का पाउडर डाल देंगे मैंने यहाँ पर बहुत जादा चीनी का इस्तेमाल नहीं किया क्यूंकि हम चाश्टनी वाली गुजिया बनाने वाले हैं चाश्टनी के अंदर जाने की वज़ा से भी गुजिया काफी मीठी हो जाएगी तो इसलिए इसमें हम चीनी थोड़ा कम ही डालेंगे जैसे की खोया बुन चुका है अब हम इसमें कोकरट, नारियल और ड्राइफ रूट्स को एड़ कर देंगे कर देंगे तो हमारी गुजिया की फिलिंग तयार हो चुकी है इन्हें हलका सा ठंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे तब तक हम अपनी चाश्टनी तयार कर लेते हैं गुजिया की चाश्टनी बनाने के लिए हम यहाँ पर डेट कप चीनी ले लेंगे और इसमें डेट कप पानी डाल देंगे तो चाश्टनी के लिए हम चीनी को चलाते हुए पिग ला लेंगे अगर हम चलाएंगे नहीं तो चीनी नीचे चिपक जाएगी हमें इसकी चाश्टनी बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनानी नहीं ज़्यादा पतली बनानी है अगर चाशनी बहुत ज़्यादा गाड़ी बनी तो वो गुजिया के अंदर तक अपना स्वात नहीं चोड़ पाएगी इसलिए हमें चिपचिपा टेक्स्चर आने तक ही चाशनी को बनाना है चाशनी में खुश्बू के लिए मैं इसमें आदा चमच इलाइची पाउडर डाल रही हूँ और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा केसर डालेंगी तो जैसे की हमारी चाशनी काफी चिपचिपे टेक्स्चर तक आ चुकी है अब हम इसे साइट पर रख लेंगे और अपनी आगे की तयारी कर लेंगे पर जब भी इसमें गुजिया को डिप करेंगे तो चाशनी को हलका गरम करने के बाद ही टिप करेंगे ठंडी चाश्टनी में गुजिया डालने से गुजिया के अंदर तक चाश्टनी एब्सॉर्ब नहीं हो पाएगी तो हमारा गुजिया का आटा बहुत ही बढ़िया बन चुका है आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आ रहे आटे को इस तरह से हम सिलेंड्रिकल अकार दे लेंगे और इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाकर रख लेंगे इसी तरह से हम अपने सारे पेड़े त्यार कर लेंगे अब हम इसको पतला बेल लेंगे हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना और नहीं ज़्यादा हमें इसे मुटा बेलना है अगर इसकी शेप ठीक ना बने तो आप घबराये नहीं हम इसे कटोरी की हिल्प से साइडे इसकी काट देंगे वैसे तो आप इसे इस तरह से साचे में डाल कर भी बना सकते हैं पर अगर आपके पास इस तरह का साचा ना हो तो मैं आपको दूसरी तरह से बता देती हूं इसे हम इस तरह से किसी भी कटोरी की शेप में काट लेंगे बाकी की जाइडों का जो आटा बच जाएगा इसे हम दुबारा उसी आटे में मिक्स कर देंगे अब हम इसमें अपनी फिलिंग डाल लेंगे फिलिंग को हमें बहुत जादा नहीं डालना नहीं तो हमारी गुजिया फट जाएगी इसे हम इस तरह से गुजिया में फिलिंग डालने के बाद इसकी साइट्स को अच्छे से सील कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि हमने इसकी साइड्स को अच्छी तरह से सील कर लिया है अगर आपको लगे कि आपकी गुजिया की साइड्स खुल जाती हैं तो सील करते वक्त आप इसके किनारों पर थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हैं इस तरह से मोडते हुए हमेसे गुजिया को डिजाइन देंगे अगर आपकी गुजिया फ्राइ करते हुए फट जाती हो तो उसके लिए मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया टिप देने वाली हूँ तयार की हुए गुजिया में सेफटी पिन की हेल्प से एक छोट असा छेद कर लिजिए इस से गुजिया के अंदर हवा नहीं भरेगी और फ्राइ करते हुए गुजिया फटेगी नहीं अब हम गुजिया को फ्राइ कर लेंगे fry करने के लिए हमें यहाँ पर oil को बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना मैंने यहाँ पर oil को medium गरम किया है अगर हम बहुत ज़्यादा oil को गरम कर देंगे तो हमारी गुजिया डालते ही बाहर से तो पक जाएंगी बट अंदर से कच्ची रह जाएंगी इस तरह से हम गरम oil में गुजिया डाल देंगे गुजिया डालने के बाद इसे हम एकदम से नहीं चलाएंगे इसे हम दो से तीन मिनट घी में अच्छे से से सेट होने के लिए छोड़ देंगे इसके बाद ही कट्ची की हेल्प से इसे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे इस तरह से गुजिया को चलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे गुजिया को फ्राई करना बहुत ही पेशिंस का काम है क्योंकि गुजिया हमें मेडियम गरम ओयल में ही फ्राई करनी है अगर हम बहुत जादा गरम ओयल में गुजिया को फ्राय करेंगे तो हमारी गुजिया बाहर से जल जाएंगी और अंदर से अच्छे से पकेंगी नहीं अगर हमें खस्ता और बढ़िया गुजिया चाहिए तो हमें गुजिया को मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करना पड़ेगा इसे इस तरह से उलटते उलटते हुए फ्राइ कर लेंगे इसे हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राइ करेंगे इसे अच्छे से फ्राइ होने में कम से कम 20 से 25 मिनट लगेंगे तो हमारी गुजिया नेडी हो चुकी है अब हम गुजिया को निकाल कर दो से तीन मिनट के लिए गर्मा गरम चाशनी में डिप करके रख देंगे अब हम इन गर्मा गरम गुजिया को हलकी गरम चाशनी में दो से तीन मिनट के लिए डिप करके छोड़ देंगे इस तरह से डिप करने पर चाशनी गुजिया के अंदर तर्प एब्जॉब हो जाएगी अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें और रेगुलर वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज बेल आपको को प्लीज वीडियो